हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online ITI पर। दोस्तों, National Fertilizers Limited जो कि भारत सरकार के अधीन आने वाली एक महारत्न पीएसयू कंपनी है और इस कंपनी द्वारा हाल ही में अपने अलग अलग प्लांट्स जो कि भारत के अलग अलग राज्यों में स्थित है, जिसमें मैं बताना चाहूँगा मध्य प्रदेश के गुना जिले में विजयपुर स्थित दो प्लांट है, हरियाणा के पानीपत में, पंजाब के भटिंडा नांगल में और अपने नोएडा स्थित हेडक्वार्टर्स के लिए एक परमानेंट भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया है। ये नोटिफिकेशन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, साथ ही इसे आप हमारे TELEGRAM ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। इस भर्ती में डिप्लोमा पास आउट के लिए कुल 174 पोस्टें निकाली गई है, जिसमें जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट ग्रेड टू की पोस्ट है, साथ ही लोको अटेंडेंट की भी पोस्ट है, इसमें ओटी टेक्नीशियन की पोस्ट है जिसकी क्वालिफिकेशन अलग से रहेगी, स्टोर असिस्टेंट की पोस्ट है, नर्स की पोस्ट है जो कि नर्सिंग स्टाफ के लिए है, फार्मासिस्ट की पोस्ट है जिसमें अप्लाई करने के लिए आपको फार्मासिस्ट का डिप्लोमा होना चाहिए, एक्सरे टेक्नीशियन की पोस्ट है। साथ ही इसमें सबसे महत्वपूर्ण आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए भी 94 पोस्टें निकाली गई है जो कि अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट और लोको अटेंडेंट ग्रेड थर्ड के पोस्ट पर निकाली गई है। इसमें अप्लाई करने के प्रोसेस पर आज हम पूरी वीडियो लेकर आए हैं। आज की वीडियो को देखकर आप अपना इस वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म खुद अपने मोबाइल से भर सकते हैं। तो दोस्तों बिना देर के शुरू करते हैं आज के वीडियो को और चलते हैं इस वैकेंसी के ऑनलाइन फॉर्म की ओर। दोस्तों दोस्तों इस वैकेंसी का ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको एनएफएल की ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक पर आना पड़ेगा। ये लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको डाल दूंगा। साथ ही हमारे TELEGRAM ग्रुप से भी आप ये लिंक डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं, जिस, जिससे कि आप सीधा इस पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड नंबर पर वैकेंसी जो ये निकली हुई है नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर, वो यहाँ पर फ्लैश हो रही है, जो कि recruitment of non executive in NFL 2024। इस पर अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले व्यू वाले बटन पर क्लिक करना होगा। व्यू वाले बटन पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ इंग्लिश एडवर्टाइजमेंट का एक ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ से आप इस वैकेंसी का जो नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही इंपॉर्टेंट डेट्स भी यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं एप्लीकेशन जो अपना स्टार्ट हुई है वो नौ अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है और इसको अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो है, आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं आठ नवंबर 2024 से। साथ ही इसमें दस नवंबर और ग्यारह नवंबर को के दौरान आप अपनी एप्लीकेशन में कुछ सुधार भी कर पाएंगे। तो इसमें अप्लाई करने की लास्ट डेट मोटे तौर पर आठ नवंबर रखी गई, उससे पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं जो वैकेंसी जिन पोस्टों पर निकाली गई है उसकी सूची नीचे की ओर आपको देखने को मिल जाएगी, जिसमें सारी जो पोस्टें हैं जैसे कि junior engineering assistant grade second production, loco attendant grade second, nurse, pharmacist, attendant grade one, mechanical fitter. आप देख सकते हैं जिस भी ट्रेड से आपने आईटीआई किया हुआ है, डिप्लोमा किया हुआ है, वो भी आपको संबंधित ट्रेड यहाँ देखने को मिल जाएगी। साथ ही आप नोटिफिकेशन में भी एलिजिबिलिटी वाले सेक्शन में जाकर अपनी एलिजिबिलिटी चेकआउट कर सकते हैं कि आप किस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। ठीक है, तो सबसे पहले हम जो भर्ती अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे कि हम अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट इलेक्ट्रिकल का एक फॉर्म भरने वाले हैं, तो इसके सामने अप्लाई नाउ का एक बटन इस पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन की एक विंडो ओपन हो जाती है। इसमें सबसे पहले कैंडिडेट का फुल नेम डालना है जो कि टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। सेकंड ऑप्शन में डेट ऑफ बर्थ आपको आ, क्लिक करने के बाद इस विंडो में सेलेक्ट करनी होगी, ठीक है, ये भी टेंथ के अनुसार होना चाहिए। मोबाइल नंबर में आपको आपका चालू मोबाइल नंबर डालना है और ईमेल आईडी में आपको आपकी चालू ईमेल आईडी डालनी है। साथ ही नीचे की ओर आपको कैप्चा डाल के आपका जनरेट ओटीपी कर लेना है, ठीक है। सारी डिटेल्स और कैप्चा डालने के बाद जनरेट ओटीपी पे हमें क्लिक कर देना है। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा, जिसमें सबसे पहले आप मोबाइल नंबर पर जो ओटीपी आया है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसी तरीके से सेकंड वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको आपकी ईमेल आईडी पर आए हुए ओटीपी को डालना है और नीचे की ओर आपका एक पासवर्ड आपको जनरेट कर कर नीचे दोबारा से उसको कंफर्म पासवर्ड में डालकर रजिस्टर कर देना है। पासवर्ड क्रिएट करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको आपका एटलीस्ट आठ कैरेक्टर का एक पासवर्ड होना चाहिए, जिसमें पहला कैरेक्टर या कोई सा भी एक कैरेक्टर अपर केस में होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों आप कैंडिडेट लॉगिन वाले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको यूज़र आईडी का एक ऑप्शन दिया हुआ है। यूज़र आईडी आपको ऑटोमेटिकली आपके मैसेज पर या आपके जीमेल पर पहुंच जाएगी। वो ईमेल यूज़र आईडी आपको यहाँ पर यूज़ करनी है। साथ ही जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो पासवर्ड आपको डाल देना है। कैप्चर डालने के बाद आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद दोस्तों इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी कुछ डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है। साथ ही apply for non executive vacancies यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है, जिसमें क्लिक करने पर ड्रैग एंड ड्रॉप के माध्यम से जो पोस्टें अभी इस वैकेंसी में निकली हुई है वो आपको शो हो जाएगी। जिस भी पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं वो आप ड्रैग एंड ड्रॉप के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अटेंडेंट ग्रेड वन इलेक्ट्रिकल मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। नॉन एग्जीक्यूटिव वैकेंसी में अगर अप्लाई करना है तो जैसा मैंने आपको बताया उसको सेलेक्ट करके वैकेंसी को आपको केवल अप्लाई वाले बटन पर क्लिक कर देना है, जिससे कि रजिस्ट्रेशन इंस्ट्रक्शन टू कैंडिडेट का एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर अपने को एक एक करके चीज़ें रजिस्ट्रेशन में डाल देनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दी हुई है, इन्हें भी आप नोट डाउन कर सकते हैं, जिससे कि आपको इस वैकेंसी से संबंधित कोई भी सहायता भविष्य में लेने में हेल्प हो जाएगी। यहाँ मैं सेवन नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। उससे पहले आपको यहाँ पर चेकबॉक्स पर टिक करके सेवन नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेवन नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स भरने के लिए यहाँ पर विंडो ओपन हो गई है, जिसमें कि आप देख सकते हैं जिस भी यूनिट में आप अप्लाई करना चाहते हैं सबसे पहले वो यूनिट आपको सेलेक्ट करनी पड़ेगी। जैसे कि यहाँ पर चार यूनिट मैंने आपको बताई थी, Nangal unit, Bathinda unit, Panipat unit और विजयपुर यूनिट। तो मैं विजयपुर यूनिट को सिलेक्ट कर देता हूँ, जो कि अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट के लिए ये चार यूनिटें यहाँ पर दिखाई गई हैं। कुछ वैकेंसी, कुछ पोस्ट ऐसी है जिसमें आपको नोएडा वाली यूनिट भी ओपन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर जो कैंडिडेट की बेसिक डिटेल है, कैंडिडेट का name, mobile number, email ID, date of birth, जो कि ऑटोमेटिकली फिल आएगी, जो कि रजिस्ट्रेशन के दौरान हमने डाली थी। इसके बाद आप देख सकते हैं नेक्स्ट डिटेल में आपको फादर नेम भरना है कैंडिडेट का, जेंडर आपको ड्रैग एंड ड्रॉप के माध्यम से सेलेक्ट करना है। जो भी आपकी कैटेगरी है वो कैटेगरी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। अगर आप अनरिजर्व हैं जनरल में तो you are आपको सेलेक्ट करना है, S C, S T, O B C, E W S ये आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कैटेगरी अप्लाइड फॉर आपके ऑटोमेटिकली कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद ओपन हो जाएगी। स्टेट ऑफ डोमाइसिल, जिस भी राज्य के आप मूल निवासी हैं वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है।
Are you serving officer in arm force, तो ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। पर्सन फॉर डिसेबिलिटी में अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो आपको आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसी तरीके से आप अगर जम्मू कश्मीर के मूल निवासी रहे हैं 1980 से उन्नीस सौ नवासी के बीच में, तो यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपके डिपेंडेंट किसी तरीके से मारे गए हैं तो यहाँ पर आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। डिसेबल्ड या फिर वो नहीं है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट ऑप्शन है आपको कि अगर आपका कोई एनएफएल में आप एम्प्लॉई हैं, एनएफएल में अगर आप ऑलरेडी काम करते हैं किसी डिपार्टमेंट में, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और अगर आपने कोई अप्रेंटिस की ट्रेनिंग की हुई है एनएफएल से तो भी उसके लिए ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। तो दोस्तों जैसा कि हम बताते हैं कि अप्रेंटिस करने का कई बार फ़ायदा आपको किसी तरीके से उस डिपार्टमेंट की भर्ती में मिल जाता है। तो यहाँ पर डेफिनेटली कुछ पोस्ट है, कुछ रिजर्वेशन जो अप्रेंटिस वाले कैंडिडेट्स के लिए भी मिल सकता है यहाँ पर। तो ये सारी डिटेल्स भरने के बाद हम सेवन नेक्स्ट कर देंगे। सेवन नेक्स्ट करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन खुलता है अदर डिटेल्स का। इसमें सबसे पहले आप देख सकते हैं आपको आपकी मदर नेम यानी माता जी का नाम डालना है, आपका मैरिटल स्टेटस, आप शादीशुदा हैं या नहीं है, आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नेशनलिटी आपको आपकी सेलेक्ट कर लेनी है। आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट में आपको यहाँ दिए हुए डॉक्यूमेंट्स में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसको बाद में हमें अपलोड भी करना होगा और उसका आईडी प्रूफ नंबर यहाँ पर मेंशन भी करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आधार कार्ड आप कोई सा भी आप आपका आईडी प्रूफ यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। रिलीजन में आपको ड्रैग एंड ड्रॉप से रिलीजन आपका सेलेक्ट करना है, ठीक है। करस्पॉन्डेंस एड्रेस में आपका जो वर्तमान पता है वो यहाँ पर आपको पूरा डाल देना है। आपको आपका सिटी का नाम डाल देना है, पिन कोड, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट आपको डाल देना है। आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपका जो स्थायी पता है वर्तमान पते की तरह है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना है, जिससे कि आपका वर्तमान पता स्थायी पते के रूप में नीचे की ओर ऑटोमेटिकली एंटर हो जाए। अल्टरनेटिव अल्टरनेट मोबाइल नंबर में आपको, आपके पास अगर कोई दूसरा मोबाइल नंबर आप डालना चाहते हैं तो यहाँ डाल सकते हैं। एग्जाम सिटी प्रेफरेंस में यहाँ पर एग्जाम सेंटर्स के नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। जो भी एग्जाम सेंटर आपके नज़दीकी हैं तो आप आपकी दो चॉइस यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे पहली चॉइस के रूप में आपने कोई एग्जाम सेंटर सेलेक्ट किया, इसी तरीके से आप दूसरी चॉइस के रूप में भी कोई एग्जाम सेंटर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको सेवन नेक्स्ट कर देना है। सेवन नेक्स्ट करने के बाद अगला जो ऑप्शन खुलेगा वहाँ पर आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी है। इसमें आप देख सकते हैं असेंशियल क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपने जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है उसकी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है, आईटीआई वाली पोस्ट पे अप्लाई किया है तो आपको आपकी जो असेंशियल क्वालिफिकेशन है आईटीआई वो डालना है। इसमें सबसे पहले आपको क्वालिफिके-, क्वालिफिकेशन कोर्स आपको सेलेक्ट करना है। स्पेशलाइजेशन में आपका जिस भी पोस्ट, जिस भी ट्रेड ब्रांच से आपने आपका कोर्स किया है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। इलेक्ट्रिशियन में सेलेक्ट कर लेता हूँ। इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी में आपकी जो इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी वो आपको डाल देना है। जैसे कि आईटीआई को मैं एनसीवीटी डाल देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। नेचर ऑफ द कोर्स, आपका कोर्स फुल टाइम है, पार्ट टाइम है, करस्पॉन्डेंस आपको सेलेक्ट कर लेना है। ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स, आपका कोर्स की अवधि कितने वर्ष रही है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। एग्रीगेट परसेंटेज ऑफ मार्क्स, आपकी जो परसेंटेज आपने प्राप्त की है वो परसेंटेज आपको यहाँ पर डाल देनी है। डेट ऑफ पासिंग, आपकी मार्कशीट में जो दो आईटीआई की जैसे कि दो वर्ष की मार्कशीट आती है तो वो आपको यहाँ पर जिस डेट को आपका मार्कशीट आई है वो डेट आपको यहाँ पर डाल देनी है। अदर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं आपको टेंथ की आपके यहाँ पर डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले टेंथ मैट्रिक एसएससी दिया हुआ है, इसमें जो आपके टेंथ में सब्जेक्ट रहे हैं, जैसे कि जनरली सबके ऑल सब्जेक्ट रहते हैं, आपको वो डाल देना है। बोर्ड यूनिवर्सिटी आपने जिस भी बोर्ड से टेंथ किया है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आप देख सकते हैं आपने किस तरीके से टेंथ किया है, फुल टाइम, पार्ट टाइम या करस्पॉन्डेंस आपको सेलेक्ट कर देना है। ड्यूरेशन आपकी टेंथ की कितनी रही है वो आपको डाल देना है। जितनी परसेंटेज आपने आपके टेंथ में रहे हैं वो आपको डाल देना है। डेट ऑफ पासिंग, जब आपका रिजल्ट आया था, जब आपकी मार्कशीट जिस डेट को बनी हुई है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। इसी तरीके से आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स यहाँ पर फिल करनी है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद हमें फिनिश वाले बटन पर क्लिक कर देना है। हमने जो सारे डॉक्यूमेंट्स है वो जितनी रिक्वायर्ड साइज़ थी और रिक्वायर्ड फॉर्मेट में उसी में अपलोड किए हैं। इसके बाद आप देखेंगे अंतिम रूप से आपकी एप्लीकेशन जो आपने फिल करी है उसका एक बार आप प्रीव्यू कर सकते हैं। जैसा कि आपने जो भी डिटेल्स भरी है उसको एक बार आप ज़रूर चेक करें, जिससे कि किसी भी प्रकार की कोई गलती की संभावना ना रहे। इसके अलावा लास्ट में अगर आपको लगता है कोई गलती है तो एडिट वाले ऑप्शन से आप इसमें सुधार कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपने सारी डिटेल्स सही भरी है तो आपको केवल आपका प्लेस भर के आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करके सेव एप्लीकेशन कर देना है। एप्लीकेशन को सेव करने के बाद आप इस तरीके से डैशबोर्ड पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जिस भी पोस्ट पे फॉर्म भरा था वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और एक्शन में अगर आपको पेमेंट करने वाली कैटेगरी में आते हैं, यानी जनरल, ओबीसी या अदर कैटेगरी जो पेमेंट वाली है उसमें आते हैं तो आपको पेमेंट करना होगा। अदरवाइज अदर कैंडिडेट्स को यहाँ पर कोई पेमेंट नहीं करना, उन्हें केवल अपना फॉर्म प्रिंट करके निकाल लेना है। यहाँ पेमेंट आपको मैं बता दूँ दो सौ रुपये जनरल ओबीसी कैंडिडेट को पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए प्रोसीड टू पेमेंट पर आपको जाना है और यहाँ पर आप पेमेंट के ऑप्शन देख सकते हैं, कार्ड, फ़ोनपे, सॉरी यूपीआई और नेट बैंकिंग, वॉलेट्स, इनसे आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ मैं इसको पेमेंट करके आपको लास्ट जो स्टेप है वो भी बता देता हूँ। पेमेंट सक्सेसफुली हो जाने के बाद इस तरीके से आपको मैसेज मिल जाएगा। प्रोसीड टू डैशबोर्ड पर आपको जाना है और डाउनलोड एप्लीकेशन के माध्यम से आपको आपके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आप, आप चाहे तो यहाँ पर प्रिंट निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप एनएफएल की इस वैकेंसी का फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ ही आगे भी कई कई सारी वैकेंसीज़ के फॉर्म निकले हुए हैं जिसकी जानकारी आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट से भी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आगे भी इसी तरह के वीडियोस को सबसे पहले पाने के लिए आपसे रिक्वेस्ट है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। साथ ही हमें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमें इस वीडियो पर लाइक बटन आपसे चाहिए, तो आपसे रिक्वेस्ट है आप इसको लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर।